रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध शुरू हो चुका है। ऐसे में जो लोग यूक्रेन में फंसे हुए थे, उनको भारत वापस लाने के लिए उनके परिजन लगातार परेशान थे। छतरपुर में भी नए मोहल्ले का एक परिवार अपने बेटे की सकुशल वापसी के लिए काफ़ी चिंतित था। गुरुवार को आसिफ सकुशल अपने घर वापस लौट आया। जैसे ही सुबह रेलवे स्टेशन पर आसिफ की ट्रेन आई, उनके माता पिता वहाँ उसे लेने के लिए पहले से ही मौजूद थे। आसिफ की माँ ने बताया कि वह रात भर सो नहीं सकी और सुबह चार बजे से जग कर रेलवे स्टेशन के लिए तैयार हो चुकी थे। आसिफ के पिता मुश्ताक खान ने जानकारी देते हुए बताया कि हम लोग 16 तारीख से लगातार परेशान थे, लेकिन खुशकिस्मती यह रही कि 19 तारीख को ही टिकट के लिए फाइनल हुआ और 22 फरवरी को आसिफ कतर एयरवेज से पहले दोहा पहुँचा और उसके बाद दिल्ली के लिए फ्लाइट पकड़कर अपने वतन वापस लौट आया। वहाँ से ट्रेन के माध्यम से जैसे ही छतरपुर पहुँचा, परिवारजनों की खुशियों का ठिकाना नहीं रहा। हालाँकि आसिफ का कहना है कि खुशी है कि वह समय से लौट आया है।
अभी एक मिनट पहले जो खबर हमने सुनी है कि यूक्रेन में बमबारी शुरू हो गई है तो हम ईश्वर का बहुत ही धन्यवाद करेंगे कि हमारा बच्चा सकुशल आ गया। हम लोग बहुत परेशान थे और पूरे हम और जो बच्चे फंसे हुए हैं, उन लोगों के लिए ईश्वर से बहुत दुआ कर रहे हैं कि हमारे बच्चों के मित्र फंसे हुए हैं अभी। थोड़ी देर पहले मतलब ख़राब न्यूज़ यूक्रेन से आई है तो उन लोगों की हम लोग दुआ कर रहे हैं कि बच्चे हमारे सकुशल सब बच्चे आ जाएँ। नहीं, हम आसिफ को तो पहले शुरू से कह रहे थे कि आसिफ आप आ जाइए आ जाइए। तो क्या कह रहा, परीक्षाएँ इस साल परीक्षाएँ भी उसकी तो परीक्षाओं की टेंशन थी तो वो कंफ्यूज हो रहा था कि ऑफलाइन चलेंगी कि ऑनलाइन चलेंगी, हमारा भविष्य क्या होगा क्योंकि इसका लास्ट सेमेस्टर है। तो फिर जब वो दू, दूसरी बार एडवाइजरी जारी हुई तो ऐसा आसिफ ने तत्काल टिकट बुक कर लिया। हाँ।
रहे थे कि जब
हाँ दादी की तबीयत ख़राब थी, मम्मी भी इनकी तबीयत ख़राब रहती मम्मी की, तो दोनों लोग बहुत परेशान हैं। इनकी तो धड़कन काफ़ी बार हमें उनका ट्रीटमेंट कराना पड़ा बीच बीच में।
जैसे ही आसिफ घर आया तो सबको बहुत अच्छा लगा और सब खुश हो गए कि अच्छे से वापस आ गया। जब तक घर नहीं आया तो हम लोग बहुत परेशान थे। पूरी रात सोए नहीं, सुबह से उठ के रेलवे स्टेशन चले गए, चार बजे रात से उठ के बैठ गए सब। हाँ बहुत टाइम से अच्छे से, सही टाइम से वापस आ गया और उसके जो दोस्त थे वो फंसे हुए हैं, वो वापस नहीं आ पाए, लेट हो गए तो उन लोगों के लिए बहुत दुआ कर रहे हैं कि उसके सब दोस्त वापस चले। जितना आसिफ की तरफ़ से नहीं आता था मतलब उतना हम लोग ज़्यादा परेशान थे। जो सोलह तारीख का दिन था वो हम लोगों के लिए बहुत ज़्यादा वो वैसा था, रात भर सोए नहीं हम लोग, चिंता में रहे कि पता नहीं आज कुछ होने वाला है। जब तक घर नहीं आ गया जब तक टेंशन में थे हम लोग।
छतरपुर से भरत यादव की ये रिपोर्ट।